Hello guys, welcome back to Indian Tech Helper YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरीके से अपने इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों माइक को फिक्स कर सकते हैं phoenix os में। अगर आप phoenix os यूज़ करते हैं तो आपको मालूम ही होगा, अगर आप एक्सटर्नल माइक या फिर इंटरनल माइक जैसे कि हेड हेडफोन माइक या फिर आप कोई भी बोया जैसा माइक को यूज़ करते हैं तो आपको प्रॉब्लम्स आते हैं, वॉइस ठीक से सुनाई नहीं देती है, वॉइस क्वालिटी अच्छी नहीं होती है, बहुत सारा नॉइस आता है। हम उसी को फिक्स करेंगे। ये मेथड आपको यूज़ होगा अगर आप माइक को यूज़ करते हैं, एक्सटर्नल माइक को यूज़ करते हैं तो। यहाँ पे जो मैं आज बताऊंगा ये सिमिलर है, मैंने पहले भी बताया था, लेकिन हमारा जो फाइल है वो चेंज है। तो वीडियो को पूरा देखिए। हम इस वीडियो में हम एंड्रॉयड फॉर एफ एक्स उसे भी इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और एक बात, यह ट्रिक सभी phoenix os के वर्जन में वर्क करेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको कुछ फाइल्स को डाउनलोड करना है, जिनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे जो तीन फाइल्स है इन्हीं को आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको एक ऐप को डाउनलोड करना है जिसका नाम है रूट एक्सप्लोरर। इसका भी लिंक, प्रो वर्जन लिंक आपको फ्री में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। इसे ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपको रूट परमिशन में रिमेंबर चॉइस फॉरएवर या फिर this time only click कीजिए, अलो कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पे स्टोरेज में जाना है। स्टोरेज में जाके आपको सो डाउनलोड सेक्शन में आप यहाँ पे हमने साउंड में जो फाइल्स है इन्हें आप देख लीजिए यहाँ पे। तो आपको जो init dot S H file है इसे आपको कॉपी कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे जो रूट का ऑप्शन इसमें जाना है। इसमें आपको माउंट are slash W पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे जाना है, आपको सिस्टम फाइल में जाना है। नीचे स्क्रॉल करते हुए जाइए, यहाँ पे आपको सिस्टम फोल्डर मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको ई टी सी फोल्डर में क्लिक करना है। यहाँ पे आपको इसे पेस्ट करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले से ही एक init dot S H file होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले से ही आपको इसे रिप्लेस करना होगा, तो आप इसे कॉपी कर लीजिए और पेस्ट कर लीजिए। उसके बाद init dot S H already exist, do you want to overwrite it, yes. तो हमने यहाँ पे ओवरराइट कर लिया है और यहाँ पे हमारा init dot S H replace हो चुका है। अभी आप इसे बैक कर सकते हैं। हम दोनों को एक बार इंस्टॉल कर लेते हैं, यानी कि वाइपर फॉर एफ एक्स। उसके बाद हम सब कुछ रिस्टार्ट कर लेंगे पीसी को और देखेंगे ऑडियो क्वालिटी किस तरीके से मिल रही है। तो सबसे पहले तो आपको Viper for Android R O C zip है ना, इसे आपको एक्सट्रैक्ट करना है, डिकम्प्रेस करना है। तो आप यहाँ से डिकम्प्रेस कर सकते हैं। तो हम ऑफिशियल फाइल मैनेजर से डिकम्प्रेस कर लेते हैं।
तो हम यहाँ पे सेव कर लेते हैं। आपने डिकम्प्रेस कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डिकम्प्रेस हो चुका है। उसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है और कट कर लीजिए यहाँ से। आप इसे आप मेन स्टोरेज में कहाँ पे भी कोई भी एक जगह पर पेस्ट कर लीजिए। तो हम यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं Viper for Android, तो इसे आप क्लोज़ कर सकते हैं। अभी आपको Viper for Android जो ऐप है इसे आपको इंस्टॉल करना है, आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। तो यहाँ पे अभी आपको ओपन करना है, नेक्स्ट क्लिक कीजिए, कूल क्लिक कीजिए, नाइस क्लिक कीजिए और यस अलाउ कीजिए यहाँ पे। उसके बाद आपको इंस्टॉल एंड्रॉयड ड्राइवर्स यहाँ पे ओके क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको two point five point zero point four recommended पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको रूट परमिशन देगा, तो आप फॉरएवर चूज़ कीजिए और अलो कीजिए। तो यहाँ पे ड्राइवर is installed आया है, तो अभी आप रिबूट कर सकते हैं, लेकिन हम बाद में करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे लोड इफेक्ट Profile पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे प्रीवियसली हमने जो पेस्ट किया था वहाँ से सेलेक्टेड होगा। अगर आप नहीं सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपको मैनुअली सेलेक्ट करना है, लेकिन हमारा सेलेक्ट हो चुका है और इसे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप ओके क्लिक कीजिए। फिर से एक बार एक बार आप क्लिक करने के बाद इसे छोड़ दीजिए, अगले बार से आप इसे कैंसिल कर लीजिए। तो हमारा कंप्लीट हो चुका है टास्क। अभी हमें रिबूट करना है और रिबूट करने के बाद क्या होता है हम देख लेते हैं। तो चलिए पीसी को रिबूट कर लेते हैं।
सो गाइस, हमने हमारे पीसी को रिस्टार्ट कर लिया है और अभी आप जो ऑडियो क्वालिटी सुन रहे हैं मैंने एक्सटर्नल माइक से रिकॉर्ड किया है, वो भी phoenix O S latest version three point five point zero के ऊपर। तो आपको ऑडियो क्वालिटी में आपको सुनाई दे रहा होगा किस तरीके से चेंज हो चुका है। पहले आपको नॉइस बहुत सुनाई देता था, लेकिन अभी कोई भी नॉइस नहीं आ रहा है। तो आप मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा। यह ट्रिक आपको अपनी पीसी में भी यूज़ करना चाहिए क्योंकि आपको फिक्स हो जाएगा अपनी साउंड प्रॉब्लम्स। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये ट्रिक हेल्प होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिए। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।